Hello friends, welcome to Python series. आज मैं आपको बताऊंगा कि पाइथन वर्क कैसे करता है। मीन्स जब हम अपने पाइथन प्रोग्राम को रन करते हैं तो उसके पीछे की वर्किंग क्या है। तो पाइथन की वर्किंग को समझने से पहले हम लोग को कुछ कॉमन टर्म्स को समझना होगा, जैसे byte code. Whenever the Python script compiles, it automatically generates a compiled code called as byte code. जब कभी भी हम लोग पाइथन स्क्रिप्ट को कंपाइल करते हैं तो ये ऑटोमेटिकली जनरेट करता है कंपाइल्ड कोड, जिसको बोला जाता है byte code. The byte code is not actually interpreted to machine code. ये Byte Code आपका मशीन कोड में इंटरप्रीटेड नहीं होता है। The byte code is loaded into Python run time and interpreted by virtual machine, which is a piece of code that reads each instruction in the byte code and execute whatever operation is indicated. मतलब हमको अपने उस Byte Code को Python Virtual Machine में लोड करना होता है, जहाँ पे Python Virtual Machine का Interpreter उस Byte Code को कन्वर्ट करता है मशीन कोड में, जहाँ पर वो Byte Code में लिखे इंस्ट्रक्शन को लाइन बाय लाइन एग्जीक्यूट करता जाता है और जो मशीन है हमारी उस कोड को समझ के उसके हिसाब से अपना आउटपुट हमको डिस्प्ले करती जाती है। The byte code is actually created in the same directory as .py file. We can find byte code instruction in .pyc file. जिस डायरेक्टरी में हम लोग .py file मतलब पाइथन की फाइल को सेव करते हैं, उसी डायरेक्टरी में जब हमारा पाइथन प्रोग्राम कंपाइल होने के बाद Byte Code में कन्वर्ट होता है, तो उसी डायरेक्टरी में हमको .pyc नाम की फ़ाइल मिलती है जिसमें हमारा Byte Code लिखा होता है। ये जो Byte Code होता है ये एक इंटरमीडिएट लैंग्वेज कोड होता है, जिसको ना तो एक ह्यूमन समझ सकता है और ना ही मशीन समझ सकती है। इसीलिए इसको इंटरमीडिएट लैंग्वेज कोड बोला जाता है, जो कि बीच का कोड होता है, जो ना तो ह्यूमन रीडेबल होता है और ना ही मशीन रीडेबल होता है। और इसी Byte Code को जब हम Python Virtual Machine को सेंड करते हैं तो Python Virtual Machine का Interpreter इस Byte Code को कन्वर्ट करता है, इसके इंस्ट्रक्शन को लाइन बाय लाइन एग्जीक्यूट करता है और फिर हमारा जो सीपीयू है उसका जो प्रोसेसर है वो इन इंस्ट्रक्शंस को रन करता है और उसका आउटपुट हमको डिस्प्ले करता है। नेक्स्ट हम देखेंगे कि ऐसे कौन-कौन से Compiler है पाइथन में जिसकी मदद से हम लोग अपने पाइथन प्रोग्राम को Byte Code में कन्वर्ट कर पाते हैं। Python compiler. Python compiler convert the source code into byte code. Source code क्या होता है? ऐसा कोड जिसे हम लोग लिखते हैं, मतलब जो हाई लेवल लैंग्वेज में जो हम लोग कोड लिखते हैं, जो कि एक तरीके का इंग्लिश सेंटेंस होता है, जिसमें हम लोग पाइथन के सिंटेक्स यूज़ करके अपना पाइथन प्रोग्राम लिखते हैं, उसी को सोर्स कोड बोलते हैं। Python compiler क्या करता है, उस सोर्स कोड को कन्वर्ट करता है Byte Code में। This means a compiler convert the dot P Y source file into dot P Y C byte code for the Python virtual machine. जिसका मतलब ये है, Compiler क्या करता है, कन्वर्ट करता है dot P Y source file, मतलब जो पाइथन फाइल होती है उसका जो एक्सटेंशन होता है डॉट पी वाई होता है, उस पाइथन फाइल को ये कन्वर्ट करके Byte Code में कन्वर्ट करता है और वहाँ पे एक फ़ाइल क्रिएट करता है जिसका जो एक्सटेंशन होता है डॉट पी वाई सी नाम का होता है। ये दोनों फाइलें सेम डायरेक्टरी में ही होती हैं और ये जो Byte Code होता है ये Python Virtual Machine में ही पास किया जाता है। अब हम लोग देख लेते हैं list of compilers and interpreters. जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे एक सी पाइथन है, ये मोस्ट कॉमन Compiler है पाइथन के लिए और मोस्ट वाइडली यूज़ किया जाता है, जिसको कि सी प्रोग्रामिंग में लिखा गया है और ये पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज Interpreter भी इसको बोला जाता है। इसके अलावा आयरन पाइथन है जो कि आपकी सी शार्प लैंग्वेज में लिखी गई है। नेक्स्ट है पाई जे एस। जावास्क्रिप्ट प्लेटफॉर्म पर रन करने के लिए आप इस पाई जे एस Compiler का यूज़ कर सकते हैं जो कि पाइथन में रिटर्न है। Jython, Jython is a J Python successor. पहले इसका नाम जे पाइथन था, आज की डेट में इसको जाइथन नाम से लोग समझते हैं। ये भी आपका जावा प्लेटफॉर्म के लिए बना हुआ है और इस Compiler को पाइथन प्रोग्रामिंग में ही लिखा गया है। इसके अलावा भी कई सारे आपके कंपाइलर्स और इंटरप्रीटर्स हैं पाइथन के, जैसे कि PyPy, Ruby Python, Stackless Python, Anaconda Python, Nuitka, Active Python. Next हम देखेंगे कि Python Virtual Machine क्या होती है। जैसा कि मैंने आपको पिछली स्लाइड में बताया, जब कभी भी हम अपने सोर्स फाइल को कंपाइल करते हैं और वो जब कन्वर्ट होता है Byte Code में, उस Byte Code को हम लोग कर, पास करते हैं Python Virtual Machine के अंदर, जहाँ पे Python Virtual Machine का Interpreter उस Byte Code में लिखे इंस्ट्रक्शन को स्टेप बाय स्टेप रीड करता है और एग्जीक्यूट करता जाता है। तो जैसा कि यहाँ लिखा है, Python Virtual Machine is a program which provide programming environment. Python Virtual Machine आपको एक प्रोग्रामिंग इन्वायरमेंट प्रोवाइड करता है। The role of Python Virtual Machine is to convert byte code instruction into machine code. Python Virtual Machine का जो रोल है वो यही है कि ये Byte Code को मशीन कोड में कन्वर्ट करता है, जिसको कि कंप्यूटर मीन्स सीपीयू एग्जीक्यूट करता है उन मशीन कोड को और डिस्प्ले करता है एज आउटपुट। नेक्स्ट हम लोग इस पूरे प्रोसेस को अब एग्जांपल से समझते हैं, एक डायग्राम से समझते हैं, तो हो सकता है आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगी सारी चीज़ें। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे एक एडिटर, मतलब हमारा वो एडिटर नोटपैड भी हो सकता है, नोटपैड प्लस प्लस भी हो सकता है, विजुअल स्टूडियो कोड भी हो सकता है, पाईचार्म भी हो सकता है। तो उस एडिटर में लिखे कोड को जब हम लोग सेव करते हैं डॉट पी वाई फाइल में, तो हमारी सोर्स फाइल कहलाती है। उस सोर्स फाइल को पाइथन का Compiler कन्वर्ट करता है Byte Code में, जिसको हम लोग इंटरमीडिएट लैंग्वेज कोड भी बोलते हैं। वो ऐसा कोड होता है ना तो ह्यूमन रीडेबल होता है, ना ही मशीन रीडेबल होता है, ना तो हमारे मतलब का होता है, ना ही मशीन के मतलब का होता है। उस Byte Code को Virtual Machine मतलब Python Virtual Machine के अंदर Interpreter एक इनबिल्ट होता है, जो कि इस Byte Code को कन्वर्ट करता है मशीन कोड में। वो मशीन कोड जब सीपीयू रीड करता है और उस इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करता है तो वो एज आउटपुट हमको डिस्प्ले में दिखता है। इसी चीज़ को थोड़ा सा ईजी वे में समझने के लिए मैं आपको इस डायग्राम में ले चलता हूँ। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे हमने एक पाइथन कोड पास किया है Compiler के पास। Compiler क्या कर रहा है, सिंटेक्स चेक कर रहा है और उसको ट्रांसलेट कर रहा है Byte Code में।
मतलब हमने एक डॉट पी वाई फाइल पास की Compiler के पास, Compiler ने क्या किया, उस डॉट पी वाई फाइल को डॉट पी वाई सी फाइल में कन्वर्ट किया, मतलब Byte Code फाइल में कन्वर्ट किया। उस Byte Code फाइल को हमने पास किया Python Virtual Machine में, जहाँ पे पहले से एक Interpreter मौजूद है, जो क्या करेगा, Byte Code में लिखे इंस्ट्रक्शन को स्टेप बाय स्टेप रीड करेगा, इंटरप्रीट करेगा और फिर वो हमको एज आउटपुट शो कर देगा। मान लीजिए Compiler जब हमारे डॉट पी वाई फाइल को रीड कर रहा होता है, कंपाइल कर रहा होता है, अगर उसमें कोई भी सिंटेक्स एरर आता है तो उसका मैसेज हमको थ्रो कर देगा। अगर ऐसा कुछ नहीं होता है तो वो Byte Code में कन्वर्ट करता चला जाएगा। इसी तरह से Byte Code फाइल जब पास होती है Python Virtual Machine में, और जब Python Virtual Machine उस Byte Code में लिखे इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट कर रही होती है, अगर उस समय कोई एरर आता है तो वो एरर मैसेज हमको थ्रो कर देता है, और अगर ऐसा नहीं होता है तो हमको एज आउटपुट उस पूरे प्रोग्राम को रन करके शो कर देता है। तो दोस्तों आज आप लोगों ने समझा किस तरह से हम लोग अपने पाइथन प्रोग्राम फाइल को कन्वर्ट करते हैं into byte code by using compiler, and then इस Byte Code फाइल को हम लोग कन्वर्ट करते हैं मशीन कोड में at the run time, Python run time में बाय यूजिंग Interpreter. तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।